Hello friends, my name is Narendra, welcome back to my channel NB Creation दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने Idea Vodafone Sim की Call Details कैसे निकाल सकते हैं, बिल्कुल फ्री जी हाँ दोस्तो 6 महीने पुरानी Call Details मैं आपको निकाल कर दिखाने वाला हूँ बिल्कुल फ्री, तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहेगा चैनल पर फैली वार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि ऐसी ही मैटपूर वीडियो आपको मिलती रहे है वीडियो पसंद आ जाए तो एक लाइक और दोस्तों में शेर कर दीजिएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको Vodafone का एप डाउनलोड कर लेना है अपने प्ले स्टोर से तो मेरे पास यहां पर डाउनलोड है तो मैं यहां पर ओपन कर लेता हूं वी आई का एप तो एप का होम पेज कुछ इससरे से इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आएगा आप सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर एंटर करना है जिस मोबाइल की जिस आईडिया Vodafone SIM की आप डिटेल निकल परना चाहते हैं वो नंबर आप यहां पर एंटर कर दीजिए उसके बाद उस नंबर पर एक OTP आएगा आप Send OTP पर क्लिक करेंगे एक OTP आएगा वो OTP आपको यहां पर एंटर कर देना है और उसके बाद Login with OTP पर क्लिक कर देना है तो इस तरह से आपका जो Account है Login हो जाएगा Vodafone App का Home Page आपके सामने Open होकर आ जाएगा अब नीचे की तरफ आएगे यहां पर आपको एक Option देख रहा है My Account My Account पर आपको क्लिक कर देना है तो कुछ इस तरह से पेज आपके सामने Open होकर आएगा अब आप यहां पर अपना प्रोफाइल देख पा रहे है आपका Mobile Number और आपका Email Address यहां पर आपको Show कर रहा है अगर आपका Email Address अपडेट नहीं है तो आपको Update Profile पर क्लिक करना है और सबसे पहले अपना Email Address आपको यहां पर Update कर देना है अगर आप Email Address अपडेट नहीं करेंगे तो आप अपनी Call Details को Fetch नहीं कर पाएंगे तो सबसे Important है कि आपका Email Address उस पर अपडेट होना चाहिए तो मेरा Email Address यहां पर अपडेट है मैं इसे यहां पर verify कर देता हूँ verify नहीं किया गया है तो verify करने के लिए आपके जो Email Address दिया हुआ है इस पर एक OTP आएगा वह OTP आपको यहां पर एंटर करना हुआ तो सेम प्रोसीजर जब आप नया Email Address अपडेट करेंगे तो भी आपका यही प्रोसीजर फॉलो करना हुआ Email Address डालने के बाद आप verify नाव पर क्लिक करेंगे तो आपके Email पर एक OTP आएगा वह OTP आपको यहां पर डालकर verify कर देना है Email पर जाकर चेक कर लेते हैं देखिए यहां पर OTP आ चुका है OTP को आप वहाँ पर वी आई एप पर जाकर एंटर कर दीजिए और उसके पास इससे verify कर दीजिए email address हमारा है यहां पर verify हो चुका है फिर से home page पर आ जाईए और यहां पर फिर से आपको my account पर क्लिक करना है और नीचे की तरफ जो option आपको दिख रहा है आपको email bills तो नीचे email bill पर आपको क्लिक कर देना है इसके बाद आपके सामने month open होकर आगे है last six months आपके सामने open होकर आगे है जिस भी month का आपको call details निकालना है उसे आपको select कर लेना है और अगर आपको सारे 6 महीने गई निकालना है तो आपको one by one click करते जाएगा और उसको email करते जाएगा तो यहाँ पर मालीजे last हम February का निकालना चाहते हैं तो February पर आपको select कर लेना है और उसके बाद नीचे जो option दिख रहा है आपको email bill यहाँ पर आपको click कर देना है तो यहाँ पर request आपकी raise हो चुकी है जिस email address को अभी आपने update किया इस email address पर within one hour यानि एक घंटे के अंदर आ एक PDF file यहाँ पर attached है जिसमें आपकी call details दी गई है तो दोस्तों आपको बता देने चाहता हूं कि file जो PDF file है वो password protected होती है तो आपको यहाँ पर password एंटर करना हुआ अपने नाम के पहले दो अक्षर first two character of your name small letter में आपको डाले है और जो mobile number जिसकी detail आपने निकाली थी उसके last four digit को दौनों को एक साथ आपको यहाँ पर डाल देना है तो यहाँ पर पूरा example दिया हुआ है email पर सब कुछ लिखा हुआ कि किस तर से आपको password एंटर करना है तो चलिए PDF file को open कर लेते हैं तो जैसे ही आपकी file download होकर open होगी आपसे password पूछ जाएगा तो password जैसे कि मैंना अभ पूरी open हो चुकी है तो इस तरह से आप अपनी last six months की complete call details मंगा सकते हैं free of cost दोस्तों call details को अगर आप अच्छी तरह से view करना चाहते हैं तो इसे computer में open करें अपने laptop पे computer में या तो फिर आप इसका printout निकलबा सकते हैं आपको complete details आपको यहाँ पर दिख जाएगी तो दोस् तक लिए गुडबाई टेक केर